Palwal के भमरोला जोगी गांव में एक युवक ने दूसरी औरत के चक्कर में अपनी ही पत्नी का गला घोंट दिया और फिर शव को खेतों में फेंक कर मौके से फरार हो गया। महिला का शव गांव से करीब एक किलोमीटर दूर खेतों से बरामद हुआ है, जिसके गले में चुन्नी बंधी हुई थी। महिला की शिनाख्त प्राची उर्फ पम्मी के रूप में हुई है, जिसकी शादी भमरोला जोगी गांव के धर्मेंद्र के साथ हुई थी और दोनों का पांच साल का बेटा भी है। महिला के परिजनों का कहना है कि धर्मेंद्र पिछले दो सालों से एक लड़की के चक्कर में उनकी बेटी प्राची को प्रताड़ित कर रहा था, लेकिन बीते दिन उसने प्राची का गला घोंट दिया और फिर शव को खेतों में फेंक कर फरार हो गया।
आ, अपनी बेटी प्राची की शादी आपने कहाँ पे की थी और कितना टाइम हो गया उसको?
करीब छः साल है कि भमरोला की थी।
आ, क्या सूचना मिली उसके बारे में आज, क्या हुआ उसको,
सूचना का ख़त्म कर दी, मतलब ये
क्या कारण है, कोई घर में कोई
दू, दूसरी बीरबानी कर लाया वो वो कारण।
करके ले आया?
हाँ,
लड़के का क्या नाम है और
धर्मेंद्र
क्या काम करता था वो,
फायर ब्रिगेड में लेकर मैं
कहाँ पे पोस्टिंग
फरीदाबाद।
लेकर के ही आ गए थे दूसरी औरत को?
हैं हाँ ले आए
तो कब पता चला आप लोगों को या आपकी बेटी को?
महीना डेढ़ महीना पहले।
तो कोई बातचीत नहीं हुई, कोई समझाने का प्रयास नहीं किया आप लोगों ने?
खूब प्रयास करियो, मतलब ये समझाने को पंच पंचायत ने प्रयास करियो, पर लेकिन कोई बात मानने तैयार नहीं। मैं कह रखनी ना मुझे मतलब मारूंगा तो वही काम कर दिया उसने।
तो किस तरह से मारा है उसको?
टेंटिया घोट के जंगल में एक किलोमीटर दूर मतलब ये ले जाएगा और टेंटिया घोट के छोड़ फेंक मार।
हम्म आ, क्या चाहते हैं आप इस मामले में,
हैं जी,
क्या चाहते हैं?
हम तो इंसाफ से आए जी, मतलब ये बेटी को इंसाफ मिले, मतलब ये जी राक्षस पकड़े जाए दुष्ट बहन से तो और कहाँ से आए हम।
आ, कोई बच्चे भी थे उनके?
एक लड़का है बेटी पे पाँच साल।
कितने साल का?
उधर महिला की हत्या की सूचना मिलने के बाद Police मौके पर पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। Police ने महिला के परिजनों के बयान पर आरोपी पति और उसकी बहन समेत छह अन्य लोगों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर लिया है।
कल शाम को इन्फॉर्मेशन मिली थी थाने में कि भी भमरोला जोगी में एक लेडीज़ की डेथ हो गई है, तो मौके पे पहुंचे। वहाँ डेड बॉडी जंगलों में खेतों में पड़ी थी और उसका वहाँ पे हमने एफ एस एल की टीम मौके पे बुलाई गई और डेड बॉडी को मोर्चरी में लेके आए। तो आज उनके परिजन आए थे, वहाँ से उन्होंने कंप्लेंट दी है। उसका पति धर्मेंद्र और बाकी चार पाँच छः पांच लोग और हैं जो उनके खिलाफ तीन सौ दो का एफ I R दर्ज की गई है। आप पोस्टमार्टम करा रहे हैं और पोस्टमार्टम के बाद मुलजिम को शीघ्र इसमें गिरफ्तार किया।
हाँ, मृतका किस हालत में मिली थी?
मृतका कपड़े पहने हुए थे और खेत में लेटी हुई थी, जैसे कि उसके साथ गले पे निशान थे चोट के।
आ, मतलब गले पे कोई?
बाकी पोस्टमार्टम में क्लियर हो।
कारण क्या बताया जा रहा है?
कारण पति पत्नी का डिस्प्यूट चल रहा था कुछ, मतलब पत्नी से नाराज रहता था वो, बाहर कहीं फरीदाबाद वगैरह में बता रहे हैं। बाकी अब जांच,
अब बताया जा रहा है कि दो साल से किसी दूसरी महिला के साथ था, उसको घर पे भी ले आया था उसको।
अभी ये जांच का विषय है, जांच में जो आएगा सामने देख।
बता दें कि पत्नी की हत्या करने के ठीक बाद आरोपी ने दूसरी औरत भी घर आ गई है, जिसको लेकर पूरे गांव और इलाके में चर्चाओं का बाजार गर्म है। बहरहाल महिला के पीड़ित परिजनों द्वारा Police प्रशासन से इंसाफ की गुहार लगाई जा रही है, लेकिन अभी तक एक भी आरोपी को गिरफ्तार नहीं किया गया है। Palwal से गुरुदत्त गर्ग, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।